हाई गाईज, वेल्किब टू फिटनस केज, मैसेल्फ नितन चौधरी और आज हम डिस्केस करेंगे डाइट के बारे में, काप्स, फैट, प्रोटीन, फाइबर, क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, इंडियन जीन्स, बहुत सारे कल्चर्स हैं, बहुत सारे कमिलिटीज हैं, जानने के लिए हम आज डिसकस करेंगे, हम बात करेंगे बहुत सारी अलगले चीज़ों में, फैट, काप्स, प्रोटीन, क्या चीज़े हमारे को टापा बढ़ाती हैं, क्या चीज़े हमारी मसल्स को रिकभरी करने में, और मसल्स साइस बढ़ाने में help करेंगे, कौन सी यह सारी काप्स के रिशो हैं, ठीक है, और माइक्रो आजाती ही, बहुत सारी मिल्टी वाइटमेंस, मिनरल्स और फैटी एसस, यह सारी चीज़े हमें जानना है, बहुत इंपर्टेन का बैलन्स, बहुत जादा ज़रुरी होता है, हमारी बोड़ी की क्रोज के लिए, मुसल जानना है, चीज कितना खाना है, बहुत बहुत साथ है, इंपोर्टन्ट है, अपने हां का, इंडिया का घी, देसी घी, बहुत इंपोर्टन होता है, वह बहुत साथ है हमारी डाइट लिए, अकसल लोग उसको अवेट करते हैं, यह घी खाएंगे तो मोटे बजाएंगे, नहीं है, ऐसा नहीं है, कि बहुत साथ है, पुराने बुदर्ब कहते हैं, खी खाऊ होए तो बाटी मेनेगे, शरीर मनेगा, तो वह चीज है इतानना, अभी तोलबी है, क्यों, कैसे, क्योंकि अभी का जो ट्रेंट चल रहे हैं, कि डाइट हम लामन लग रहे हैं, खाने पर कर देंगे, तो वह फैट में कर देंगे, तो वह फैट हाने से, कभी हम उटे नहीं होते हैं, क्योंकि चीज की मकन बहुत फाइदे मन होता है, बैक रॉस्न रिलीस करी रहा है, साथ साथ आपके इम्यून सिस्टम को भी स्ट्रॉंग कर मदद करेंगा, बहुत सारे ऐसे प्रॉटेंट यह जोइंट्स, लिब्रिकेशन का काम कैसे करेगा, यूँकि बड़ती उम्र के साथ साथ है, हमारे कैल्शियों के अब्रॉप्शन भी काम होने लग जाता है, बहुत सारे ऐसे दिक्कत याथ, यह जोइंट्स में बहुत अच्छे से सॉल्फ करता है, यह लि यह है कि हमारी रिपार्मेंट क्या है, चिकिन, मड़न, ठीक है, रेड मीट, यह बहुत सारे चीज़े है, पनीर, यह सोर्स है, बहुत अच्छे प्रॉटीन की, और मिक्स अव ताल्स, यह बहुत सारे सॉर्स है, भुट्ली वगरणा, वेजईस में बहुत सारे ऑप्शन है वेजटरियान और वेजटरियान, हमारे पासॉप्शन बहुत है, वालिटी आर कामिवेध्य कहofford, कामिपनेट कह Berry के लिए है, फिर भौने साव मंुत कहा है, काम मौण दुपर्टीना ब्लचन पया व्यालजिश्य के लिए है क्कन. तरशा बहुत워서 होताः प्रॉट्छ वर एक एतनी है any एक बहुत इंपर्टेंट होता है समाजद है क्युंकि दाल है कैसा है क्रोटिन हम लिक्सों कर रहे है रा है बैक इस सबसे काम में क्यों में क्यूंकि वह in complete profile प्रुटेम Informationen हिमें कम्प्रेट्ट प्रोफाइल हमें देखना है समझना है, बहुत सारे हैं चिकन्, बहुत अच्छी complete profile माने जाती है, और खासकर दूर से वनेशीय, बनिल हो गया, यह बहुत अच्छी complete profile है, बट, इसको कितने बजे खाना है, कैसे खाना है, यह important होता है, हमारे लिए और आप सभी के लिए भी, तो मैं यही बताने हैं आपक के सांट कॉंप्लेक्स काफ जात है इसाट है किसके साथ है इस तरहा है इस शौजा डाइट बनागे है तो सारे पेशेंटेंस भीर दीट बना है क्या लॉस हो रहा है बॉटल लॉस हो रहा है या वेट लॉस हो रहा है या वेट लॉस हो रहा है वेट लॉस हो रहा है वेट लॉस करना है फैट लॉस करना है या बिल्कुल दुपला पत्ना हो रहा है या फिसीक अच्छी रखनी है कैसा चाहिए हमें इंपोर्टन यह है तो इसलिए आप मुझसे पूछ सकते सवार अपन जानते है कि सभी लोग का इमान है कर्माइड़े हमारे यहां पर बहुत जादा खाया जाता है 70% डाइट इंडिया में काभो हाइड़ेट की होती है तो क्या यह फाइदे मंद है है, फ्यूल का काम तो कर रहा है बट मसल नहीं बढ़ाए गया क्यों मसल बढ़ाने का काम होता है एचलिए प्रोटीन का ठीक है, हमारी डाइट में प्रोटीन सोर्स बहुत साथ है प्रोटीन में बहुत सारी चीर जाती है और काप्स में भी पहुंसारी चीज़ आती है तो ये दोनों को combination बहुत important है साथ ही साथ fiber हमारी body की quality को बहुत अच्छा रखता है और basics सबसे ज़्यादा basics fiber होते हैं muscles की symmetry को अच्छा दिखाने के लिए ठीक है but decide ये करना रहता है कि हम proper हर चीज को प्रोपर तरीके से खाएं और प्रोपर quantity में खाएं क्यूंकि quantity बहुत important है quantity जितनी अच्छी रहेगी है हमारी body की quality उतनी अच्छी बहार आएगी है अच्छा देखना है फिजीक सची रखनी है सब को impress करना है impression उस impression आखास impression सबसे बड़ी point यह है diet के लिए और मेरा selection यही रहेगा अगर आपको कुछ भी चीजे diet से रिल्टेट जाननी है समझनी है फैट हो, काबोईट हो, प्रोटीन हो और अदर चीजों fatty acids है तो हाँ मुझे comment करें, like करें, subscribe करें और मुझे से ज़रू सवाल पूशेगा diet के बारे में बहुत अच्छा रहेगा